Hello friends, Malayalam movie Manjummel Boys सिनेमाघरों में धूम मचाने के बाद डिज्नी हॉटस्टार पर आ चुकी है और अच्छी बात यह है कि ये मूवी hindi में भी रिलीज़ हो गई है। 2006 में हुई सत्य घटना पर बेस्ड मूवी की स्टोरी मोटिवेशनल और हार्ट टचिंग है। मूवी की स्टोरी है कुछ दोस्तों की जो घूमने फिरने के शौकीन हैं और वो गोवा की ट्रिप बनाते हैं, लेकिन किसी वजह से वो को, कोडाई कनाल की ट्रिप फाइनल हो जाती है और कुल दस दोस्त मिलकर कोडाई कनाल पूरी मौज मस्ती से घूमते हैं। लेकिन वहाँ से निकलने से पहले वो गुना की गुफा देखने का प्लान बनाते हैं। वो जगह खूबसूरत तो है और वहाँ बहुत सारे टूरिस्ट भी हैं। ये दोस्त भी अपनी मस्ती मज़ा लेते हुए ऐसी जगह पहुँच जाते हैं जो कि रिस्ट्रिक्टेड है, वहाँ जाना मना है, लेकिन ये सभी वहाँ पहुँच जाते हैं। तभी वहाँ एक भयानक हादसा होता है। फिर क्या ये सभी उस गुफा से बाहर आ पाते हैं या इसकी उन्हें बड़ी कीमत चुकानी पड़ती है? वहाँ ऐसा क्या होता है, ये जानने के लिए आपको मूवी देखनी होगी। Chidambaram की राइटिंग और डायरेक्शन दोनों कमाल के हैं। मतलब एक सर्वाइवल ड्रामा मूवी में इतना अच्छा डायरेक्शन कि मज़ा आ गया। Shyju Khalidh की सिनेमेटोग्राफी भी बहुत अच्छी है। गुफा के अंदर वाले सीन बहुत लाजवाब हैं। विवेक की एडिटिंग भी ठीक है। Sushin Shyam का म्यूज़िक भी मूवी के अकॉर्डिंग है। मूवी में Soubin Shahir ने कुट्टन का किरदार बहुत अच्छे ढंग से निभाया है और जो काम उन्होंने कर दिखाया है वो काबिल तारीफ़ है। Sreenath Bhasi एस सुभाष ने भी अपने किरदार के साथ न्याय किया है। Khalid रहम Rahman S Prasad, Jean Paul S Siju, Ganapathy S Krishna Kumar, Deepak S Sudhi ने अपने अपने किरदार के साथ न्याय किया है। जॉर्ज मेरियन एक गांव वाले के रूप में और रामचंद्रा एक गाइड के किरदार में अच्छे हैं। अरुण कुरीन, रॉबिन बेंसन और बाकी सभी कलाकारों ने अपने अपने किरदार को अच्छे से निभाया है। इस मूवी में पुलिस का रवैया भी अच्छे से दिखाया है कि किस तरह हर जिम्मेदारी से पुलिस भागना चाहती है और दूसरे अनजान लोग मदद के लिए तैयार रहते हैं। इसे भी बहुत अच्छे से दिखाया है। जब मूवी शुरू होती है तो उतना मज़ा नहीं आता, लेकिन धीरे धीरे मूवी अपनी पकड़ बनाने लगती है और फिर आपका उठने का मन नहीं करता। ये मूवी दो मैसेज देती है। पहली कि जब आप कितने भी एडवेंचरस के शौकीन हो, लेकिन जब कुछ जगह पर लिखा होता है कि यहाँ जाना मना है तो उसका पालन करना ज़रूरी है।
और दूसरा, दोस्ती की है तो ज़रूर निभाएं, क्योंकि एक यही रिश्ता है जिसमें स्वार्थ की गुंजाइश कम होती है। आप सभी को ये मूवी अपनी पूरी फैमिली के साथ, ख़ास तौर पर बच्चों को भी दिखानी चाहिए, जिससे कि ये बच्चे समझ सके कि जहाँ कहीं भी कोई रिस्ट्रिक्टेड एरिया है तो वहाँ ना जाएं। आप सभी अपनी पूरी फैमिली के साथ एंजॉय करें और दोस्ती निभाएं। Munjummel Boys movie देखने के बाद ऐसी ख्वाहिश है कि हमें भी इतनी अच्छी दोस्ती मिले। So enjoy Manjummel Boys.